एवरीवन, सो मैं हूं Bhavna Batra from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी की tarot card रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं कि आज पूरा दिन आपके पर्सन आपको लेकर क्या कुछ है जो सोच रहे हैं, क्या थॉट्स उनके माइंड में चल रहे हैं। ओके, लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। ओके, एंड आप चाहते हो ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊं, यस, तो लाइक भी करना है। डन, चलो तो अब आगे चलते हैं। जनरल collective reading है, जितना पार्ट रेजोनेट हो रखें, बाकी चीजों को इग्नोर कर सकते हैं। कभी भी इस रीडिंग को चेकआउट करेंगे तो ये आपके साथ रेजोनेट करेगी, ठीक है। और इट्स लाइक uh, आप अगर मेल हो फीमेल हो कोई भी इस रीडिंग को देख सकता है, ठीक है। चलिए तो देखते हैं गाइज कि आप के पर्सन आज पूरा दिन आपको लेकर क्या कुछ सोच रहे हैं। तो अपने पर्सन का नाम लेते रहें, अपने पर्सन के बारे में ही सोचते रहें। Please divine universe, angel, spirit guides help करें मेरे व्यूअर्स को जानने में कि उनके पर्सन आज पूरा दिन उनको लेकर क्या कुछ है जो सोच रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले ही ओ my God, six of swords की एनर्जी है। देखते हैं सेकंड कौन सी एनर्जी उठकर आती है। मून की एनर्जी, थर्ड पार्टी सिचुएशन की एनर्जी भी दिख रही है यहाँ पर। पहले ही स्ट्रेस एंजाइटी, दूसरी third party situation and third energy है हमारे पास प्रैक्टिकल होने की, queen of swords, sarcastic energy. Fine. Lovers, the energy of love, relationship, communication, reunion, reconciliation, beautiful. देखते हैं नेक्स्ट कौन सी एनर्जी। ओह, हर्मिट की energy, cold, cold in relationship, या फिर आप इसे कहो अकेलापन की एनर्जी, ठीक है, अलोननेस की energy. Next strength, the energy of not putting any effort, कोई एफर्ट नहीं डाल पा रहे हैं वो अपने इस रिलेशनशिप में। At the bottom energy to balance out everything, सब कुछ बैलेंस करने के लिए है टेम्परेंस की एनर्जी, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको ज़ोडिएक्स बता देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारे पास ज़ोडिएक्स आए हैं gemini, लिब्रा एंड एक्वेरियस, ठीक है, and Gemini, Libra and Aquarius, साथ में लियो भी है, ठीक है। तो ये एनर्जीज आज काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं, काफ़ी बाकी और कार्ड्स मैं पिक करूंगी तो मैं आपको और भी जो ज़ोडिएक साइंस आएंगे उनके बारे में भी आपको इन्फॉर्म करूंगी। लेकिन आज जो सबसे पहले ही कार्ड उठकर आया है ना, जिसमें हमें दिख रही है एनर्जी ऑफ एंजाइटी, डिप्रेशन, ठीक है, इग्नोरेंस आपका हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, उन्हें ऐसे लग रहा है आप उन्हें इग्नोर कर रहे हो और वो आपका इग्नोरेंस हैंडल नहीं कर पा रहे हैं।
बहुत डिस्टर्ब्ड एनर्जी है यहाँ पर, साथ ही साथ एनर्जी ऑफ वेटिंग भी शो करता है, यानी कहीं ना कहीं आपका इंतजार भी कर रहे हैं आपके पर्सन, ठीक है। उनको ऐसा लग रहा है कि जैसे आप उन्हें इग्नोर कर रहे हो या आप अपनी लाइफ में मूव ऑन कर रहे हो, ठीक है। उन्हें ऐसे डर है, फियर्स कहीं ना कहीं मुझे उनकी तरफ से दिख रहे हैं, जैसे इस चीज़ का डर है कि कहीं आप उन्हें भुला दो या फिर आप उन्हें, आप उन्हें छोड़कर अगर चले जाओगे तो उनका क्या होगा, ठीक है, वो जिएंगे कैसे, वो रहेंगे कैसे, ठीक है। जबकि ये चीज़ वो खुद कर चुके हैं आपके साथ, यानी मे बी आपको वो खुद छोड़कर गए हैं, आपको खुद उन्होंने ये चीज़ शो करी है जैसे अब उन्हें आपकी ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ उन्होंने खुद आपको जबकि शो करी है। और अब इसी चीज़ से, आपके इसी, इसी एटीट्यूड से आपके वो परेशान हो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं, एंग्जाइटी में है, बहुत वरी की एनर्जी भी कहीं ना कहीं उनकी तरफ से दिख रही है। बहुत डर है उन्हें इस चीज़ का कि कहीं आप, आप मूव ऑन ना कर जाओ, ठीक है। और काफ़ी हद तक आप शायद मूव ऑन कर भी चुके हो, तभी ये इग्नोरेंस की एनर्जी दिखी है हमें यहाँ पे। सेकेंड एनर्जी ही मून की है, यानी may be third party interference. हो सकता है आपकी लाइफ में, आपके रिलेशनशिप में कोई ऐसे आया जिसने आपके रिलेशनशिप में दरार पा दी, ठीक है, आपके रिलेशनशिप को तोड़ दिया, और वो पर्सन इस बिच्छू की तरह, इस स्कॉर्पियो की तरह उठकर आपकी जिंदगी में आया है, जिस जो आप खुद फील करते हो कि जैसे वो पेन होता है ना कि अगर कोई बिच्छू काट ले तो कहते हैं वो सबसे ज्यादा ज्यादा दर्द होता है तब, है ना। तो वो एनर्जी आपने फील करी है, ये दर्द आपने महसूस करा है जैसे किसी बिच्छू ने आपको काट लिया हो, वो एक दर्द, ठीक है, वो पेन आपने, वो रोना धोना, ठीक है, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं आपने खुद अपनी इस रिलेशनशिप में फील करी है, वो पेन आपने फील करा है उस थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस की वजह से, ठीक है। आपको ऐसा लगा जैसे आपके साथ धोखा हुआ, आपके साथ चीटिंग हुई, आपके साथ झूठ बोला गया, ठीक है, आपको नीचे गिराया गया, ठीक है, आप पे वो वो इल्जाम लगाए गए जिनकी जो शायद आपने करे भी नहीं थे, आपको वो वो वर्ड्स आपके पर्सन के थ्रू बोले गए या वो लाइंस आपको बोली गई जिसने आपको बहुत ज्यादा हर्ट करा, और जिन चीजों को अभी भी अगर आप याद करो ना तो वो भी आपकी आंखों में आंसू आ जाए, वो वाली सिचुएशन आपने अपने इस रिलेशनशिप में हैंडल करी है। और ये मून की एनर्जी मुझे यहाँ पर ये शो कर रहा है कि जैसे थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस बहुत स्ट्रांग रही है आपके रिलेशनशिप में, आपसे ऊपर जाकर आपके पर्सन ने उस थर्ड पार्टी की बात सुनी, ठीक है, इसीलिए वो आपको इग्नोर करना उन्होंने स्टार्ट कर दिया। स्टार्टिंग में आपका रिलेशनशिप ऑन एंड ऑफ चलने लगा, ठीक है, यानी कभी बात होती थी तो बात होती थी तो फाइट्स हो जाती थी, उसके बाद फिर गैप पड़ जाता था, फिर बात होती थी, फिर आप मनाते थे, आप उन्हें सॉरी कहते थे, फॉरगिव करते थे, फॉरगिव करने को कहते थे, ठीक है, और फिर आपकी बात शुरू होती थी और फिर एट लास्ट आपकी फाइट हो जाती थी, ठीक है। और धीरे धीरे आपने ये चीज़ नोटिस करी, जैसे आपका पर्सन जो है, ठीक है, थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस में जा रहा है, ठीक है, या फिर किसी और को डेट करना उसने स्टार्ट कर दिया है, किसी और से बात करना उसने स्टार्ट कर दिया, आप उन्हें कॉल करते थे उनका नंबर बिजी, या फिर आपने ये भी नोटिस करा कि शायद वो किसी और को मैसेज कर रहे हैं, उन्होंने आपसे अपने पासवर्ड्स हाइड कर लिए, फेसबुक के, इंस्टाग्राम के, अगर कोई भी पासवर्ड्स आपके पास थे, ठीक है, तो वो वाली एनर्जी मुझे यहाँ पर मून के थ्रू दिखी है। क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स, लवर्स की एनर्जी, हर्मिट की एनर्जी और स्ट्रेंथ की एनर्जी। क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स ये चीज शो कर रहा है जैसे उन्होंने आपको ऐसी ऐसे वर्ड्स बोले जैसे मुझे अब तुम्हारी ज़रूरत नहीं है या तुम मुझे अब मेरी ज़िंदगी में नहीं चाहिए, तो उस चीज़ ने आपको बहुत पेन दिया, बहुत दर्द दिया है उस चीज़ ने आपको। आज भी अगर आप उनकी बातें आ, याद करो ना तो आपको लगता है कि आपने ये चीज़ आप डिजर्व नहीं करते हो अपनी ज़िंदगी में, ठीक है। ये लाइंस, ये डिसरिस्पेक्ट जो आपके पर्सन ने आपको करी है ना, आपको अभी भी ये फील होता है कि मैं वो चीज़ डिजर्व नहीं करती हूँ या मैं वो चीज़ डिजर्व नहीं करता हूँ, लेकिन फिर भी आपको वो चीज़ सहना पड़ा। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं आपको ट्रू लव है अपने पर्सन से और आपको ये चीज़ भी लगती है कि आपके पर्सन भी आपसे ट्रू लव करता है, ठीक है। अभी तक आपका पर्सन आपके लिए आपकी इमोशनल वीकनेस थे, ठीक है, लेकिन अब आपने खुद को प्रायोरिटाइज करना स्टार्ट करा, आपने खुद को इंपॉर्टेंस देनी शुरू करी है, थोड़ा आप सेल्फिश बने हो, अपने बारे में आपने सोचना शुरू करा है। तो ये लवर्स की एनर्जी वो चीज शो कर रही है कि आपने अब अपने बारे में सोचना शुरू करा है, अपने आसपास बाउंड्रीज ड्रॉ करी हैं, ठीक है, अपने आसपास बाउंड्रीज ड्रॉ करी हैं जिनको अब कोई क्रॉस नहीं कर सकता। हर्मिट की एनर्जी यहाँ पर शो कर रही है उनका अकेलापन, उनका दर्द। अब वो आप इस रिलेशनशिप में, you know, अब मुझे दिख रहा है हर्मिट और स्ट्रेंथ के कार्ड से अब वो इस रिलेशनशिप में अभी तक उन्होंने एफर्ट नहीं डाला था, लेकिन जब से वो आपसे अलग हुए हैं, जब से वो आपसे जुदा हुए हैं, जब से आपने उन्हें गैप दिया है, ठीक है, तब से उन्हें ये चीज फील होने लगी है कि वो आपके बिना नहीं रह सकते हैं, ठीक है, उन्हें आपके बिना रहना आ, में जो एक सुकून नहीं है, उनकी लाइफ में एक बेचैनी सी हर वक्त रहती है। साथ ही साथ उनको ये भी चीज फील हो रही है कि वो अकेले हो गए, ठीक है, चाहे वो इस टाइम पर थर्ड पार्टी के साथ हो, लेकिन उनको ऐसा फील हो रहा है जैसे वो अकेले पड़ चुके हैं अपनी जिंदगी में, उनको समझने के लिए कोई नहीं है, उनके आ, पास कोई नहीं है जिनके साथ वो इमोशनल होके शेयर कर सके क्या वो फील कर रहे हैं, राइट। तो वो वाली एनर्जी भी यहाँ पर है। और अब वो आपको एक ऑनेस्ट रिलेशनशिप देना चाहते हैं, अब वो इस रिलेशनशिप में एफर्ट डालना चाहते हैं, एक्शन लेना चाहते हैं, ठीक है। अब वो आपको ये शो करना चाहते हैं कि अब वो ऑनेस्ट हो गए हैं, ठीक है। उनको ऐसा लग रहा है कि ठीक है, यूनिवर्स ने उन्हें अब अपना सबक ना सिखा दिया है जो उन्हें सीखना था, तो यूनिवर्स ने अब उन्हें अपना वो सबक सिखाया है, ठीक है। अपने शुरू शुरू में ऑफकोर्स अब वो ना ऐसा फील कर रहे हैं लाइक जैसे वो स्टक्ड है, ठीक है, स्टक्ड, अपने आप को एक अटकाव में महसूस कर रहे हैं कि एक जगह मैं खड़ा हुआ हूँ और अकेले और कोई नहीं है मेरे साथ, ठीक है, मैं अटक चुका हूँ। ऐसी फीलिंग्स कहीं ना कहीं उनको ना आ रही है अपनी जिंदगी में, ठीक है। आ, आगे देखते हैं और, और उनकी क्या एनर्जीज हैं अभी की। तो प्लीज डिवाइन यूनिवर्स बताएं मुझे आज और क्या कुछ है जो इनके पर्सन इनको लेकर लाइक सोच रहे हैं अभी आज पूरा दिन, ठीक है। एनर्जी ऑफ मास्टर, ठीक है। देखो कंफ्यूजन, स्क्रिजोफे स्क्रिजोफ्रेनिया का कार्ड भी है यहाँ पर, ठीक है। काफी कंफ्यूज फील कर रहे हैं आपके पर्सन, ठीक है। न्यू विजन, देखो आपके साथ रीयूनियन, रिकंसिलेशन करना चाहते हैं वो भी। और देखते हैं ट्रस्ट इश्यूज, अब वो इस रिलेशनशिप में ट्रस्ट डालना चाहते हैं, ऑनेस्टी डालना चाहते हैं। जो कुछ भी उन्होंने झूठ आपसे बोला या कुछ अगर आपसे छुपाया ना, तो अब आपके पर्सन ऑलमोस्ट चाहते हैं कि वो सब आपको बताएं, उन सब चीज़ों के लिए आपसे माफ़ी मांगे। देखो morality is also there. So the comparison, the energy of comparison भी यहाँ पर उठकर आई है। I hope so you all can see the cards properly, right? Okay, तो आज की जो उनकी और एनर्जी मुझे दिख रही है ना, देखो सबसे पहले आपका पर्सन जो है ना अपने आप को बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं अपनी अटेंशन डाइवर्ट करने में, ठीक है। उनको ऐसा लग रहा है जैसे आप ना उनकी ज़िंदगी का वो एक आ, कहीं ना कहीं उनको ये चीज़ फील होती है कि आप जैसे उनकी ज़िंदगी का ना एक डिस्ट्रैक्शन होता है ना, डिस्ट्रैक्शन हो। अगर वो आपके बारे में सोचेंगे ना, ठीक है, तो मे बी वो ना ही अपने करियर पर फोकस कर पाएंगे, ना ही अपने वर्क पर फोकस कर पाएंगे। जो उनके गोल्स हैं उनकी लाइफ में, जो एक एम्स है उनकी लाइफ में, उन्हें ऐसा लगता है जैसे आप वो एक डिस्ट्रैक्शन हो जिसकी वजह से वो ये चीज़ें सोच नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तो वो वाली एनर्जी भी यहाँ पर मास्टर की एनर्जी शो करी है। अपने आप को एक कंफ्यूजन के स्टेट में हमेशा ना लेकर आ जाते हैं आपके पर्सन, हमेशा कंफ्यूजन की स्टेट में आ जाते हैं आपके पर्सन। उनको आ, वो इस रिलेशनशिप में, ठीक है, ट्रस्ट डालना चाहते हैं, ऑनेस्टी डालना चाहते हैं, आपसे सब कुछ सच कहना चाहते हैं। अब वो आपसे कुछ छुपाना नहीं चाहते, जो भी उनकी स्टेट है। शायद अगर वो इस टाइम पर कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी हैंडल कर रहे हैं तो आई बिलीव कि वो वो सारी चीज़ें, ठीक है, सच सच आपको बता देना चाहते हैं। अब उन्हें ऐसे लग रहा है कि जैसे ना वो अब ऊपर उठना चाहते हैं इन सभी चीज़ों से, ठीक है, और ऊपर उठकर, ठीक है, वो आपसे रीयूनियन, रिकंसिलेशन भी करना चाहते हैं, ठीक है, इस रिलेशनशिप में आपके साथ आना चाहते हैं, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि जो चीज़ आपके साथ थी, जितना केयर, जितनी सपोर्ट आपके पास थी, शायद वो उन्हें थर्ड पार्टी भी नहीं दे पा रही है, ठीक है। वो थर्ड पार्टी के साथ रहकर भी जैसे हमने देखा कि वो एक अकेलेपन की एनर्जी में है, ठीक है, कंपैरिजन की एनर्जी। तो अब वो कंपेयर कर रहे हैं आपको और थर्ड पार्टी को, और इस चीज़ को रियलाइज कर रहे हैं कि आपके साथ क्या स्ट्रॉन्ग बॉन्ड था और थर्ड पार्टी के साथ कैसा बॉन्ड है। बहुत क्लैरिटी ढूंढने की आज पूरा दिन अगर मैं उनकी एनर्जी देखूँ ना, तो वो कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे हैं क्लैरिटी ढूंढने की, ठीक है, कि उनके लिए क्या ज़रूरी है, उनको क्या एक्शंस लेने चाहिए, क्या आउटकम है इस पूरी एक तरीके से रिलेशनशिप का, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट उनकी आज पूरा दिन की एनर्जी है। आई होप सो अगर ये आपके साथ रेजोनेट करती है तो लाइक करें, कमेंट्स में मुझे बता सकते हैं। This is all for today. Thank you so much. Bye bye and take care.